हाई फ्रेंड्स वेलकम बैक टो मैं चैनल तो फ्रेंड्स आज की जो वीडियो है इस वीडियो में हम बात करेंगे माइग्रेशन स्रेटिपिकेट के बारे में जी हाँ दोफ्तों आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि माइग्रेशन स्रेटिपिकेट क्या होता है क इस situation में हमको migration certificate की आवसेक्ता पड़ती है और migration certificate हमको कहां से बनवाना होता है तो पूरी full detail आपको इस वीडियो में मिलेगी migration certificate के बारे में तो friends इस वीडियो को miss मत करिएगा क्योंकि बहुत सारे लोगों का या question आ रहा था किसर हमको बताईए कि migration certificate क्या होता है और इसको कैसे बनवाया जाता है तो friends चलिए इस वीडियो को start करते हैं और आपको बताते हैं कि migration certificate क्या होता है और आप इसको कैसे बनवा सकते हैं तो friends वीडियो start करने शेपले अगर आप लोग हमारी चैनल पर नए हैं और चैनल को subscribe नहीं तो फेंट चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं कि Migration Certificate क्या होता है तो फेंट देखिए जो Migration Certificate होता है यह हमको इनवस्टी प्रवाइड कराती है और इसकी आवसकता हमको तब पढ़ती है जैसे माल लिजे कि आप किसी इनवस्टी से B.A. कर रहे हैं आपको क्या करना होगा कि जो डेखि इनवस्टी है महाँ से जा करके आपको migration certificate बनवाना होगा और जिस आप university में admission लेना चाहते हैं आपको उस university में migration certificate जमा करना होगा तो इस situation में तभी आपको जो है कि admission मिल सकता है अन्य था आपको admission नहीं मिलेगा तो friends अगर आप university change करते हैं बीच में जैसे BA कर रहे हैं, BSC कर रहे हैं, become कर रहे हैं, कुछ भी graduation course कर रहे हैं और आप चाहते हैं कि बीच में ही या इन्वस्टी हम छोड़ करके किसी दूसरे इन्वस्टी में चले जाएं तो आपको उस situation में migration certificate देना होता है या friends अगर आप board change कर रहे हैं, तब भी आपको जो है कि migration certificate देना होता है जैसे मान लेजें कि आप UP board से पढ़ाई कर रहे हैं और आप चाह रहे हैं कि बीच में ही या board छोड़ करके किसी दूसरे board में admission ले लिया या CBSC हो गया, या ICSC हो गया, तो essay board में अगर आप जाना चाह रहे हैं तब आपको जो है कि migration certificate जमा करना होता है और friends या जो migration certificate होता है, या आपको कहां से बनवाना पड़ता है तो friends देखे, जिस भी इन्वेस्टी से आप पढ़ाई कर रहे हैं जैसे मान लिजे कि आप कानपूर की जो इन्वेस्टी है, CSGM उससे अगर आप पढ़ाई कर रहे हैं और आप चाह रहे हैं कि वह इन्वेस्टी छोड़कर कि किसी दूसरे इन्वेस्टी में admission ले लें तो वहाँ से जिस भी इन्वेस्टी में आप पढ़ाई कर रहे थें, आपको उसी इन्वेस्टी से migration certificate को बनवाना होगा उसके बाद जो है कि आपको उस इन्वेस्टी में जमा करना होगा तो फ्रेंट देखी जो Migration Certificate है वा आपको उसी इन्वेस्टी से बनाना है जिस इन्वेस्टी में आप पढ़ाई कर रहेते हैं अगर आप Board Change कर रहे हैं तो आप जो Board छोड़ रहे हैं आपको उसी Board से आपको Migration Certificate बनवाना होगा और इसी सिच्वेशन में आपको Migration Certificate की आवसेकता पढ़ती है तो फेंट चलिए इस वीडियो को स्टॉप करते हैं आई होब कि इस वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर इस वीडियो आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को Like कर दीज़े जादा से ज्यादा coral कर देजए और फेंट संगर आप लोग हमारी चैनल पर नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दिजे और साथ ही में बेल आइकन भी प्रेस कर दिजे जिससे कि मैं कोई नए वीडियो अपलोड करूँ तो आप तक उसकी नोटिपिकेशन सबसे पहले पहुँच जाए तो फेंट चलिए मिलते अगल की एक नए वीडियो में एक नए टोपिक के साथ तब तक के लिए बाए बाए